Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि भाई अगर Bear Market आ जाती है तो उसमें हम कैसे सरवाइव कर सकते हैं एज एन इन्वेस्टर। इसके अलावा ये भी बात करेंगे कि भाई Bull और Bear Market होती क्या है और क्या टेक्निकली हम ऑलरेडी Bear Market में Enter कर चुके हैं नहीं। तो इन सभी टॉपिक्स को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करें कि भाई ये Bull और Bear Market होती क्या है, तो bull market वो मार्केट होती है जिसमें कि जो स्टॉक के प्राइसेस हैं एक लंबे समय तक बढ़ते रहते हैं, और Bear Market वो मार्केट होती है जिसमें कि जो स्टॉक के प्राइसेस हैं एक लंबे समय तक घटते रहते हैं। तो ये तो हो गई हाई लेवल डेफिनेशन। और ये जो प्राइसेस बढ़ते और घटते हैं ये कई कारणों की वजह से हो सकता है, जैसे कि अगर bull market की बात की जाए तो इकोनॉमिक आउटलुक पॉजिटिव हो सकती है, स्ट्रॉन्ग कॉर्पोरेट earnings हो सकती हैं, ग्लोबल फैक्टर पॉजिटिव हो सकते हैं, इनकी वजह से स्टॉक के प्राइसेस बढ़ सकते हैं। और सिमिलरली अगर Bear Market है तो नेगेटिव इकोनॉमिक आउटलुक हो सकती है, वीक कॉर्पोरेट अर्निंग हो सकती है, ग्लोबल जो फैक्टर है वो नेगेटिव हो सकते हैं, उसकी वजह से एक लंबे समय तक अगर स्टॉक के प्राइसेस गिरते रहते हैं तो उसको Bear Market बोला जाता है। और अगर हम प्योरली डेफिनेशन की बात करें कि भाई लंबे समय तक बढ़ते रहते हैं घटते रहते हैं, इसको हम डिफाइन कैसे करेंगे कि भाई ये bull market है और या Bear Market है, तो उसकी जो डेफिनेशन है वो ये कहती है कि अगर जो भी रिसेंट लो या 52-week low है उससे अगर जो स्टॉक के प्राइसेस हैं 20% तक बढ़ चुके हैं तो उसको बोला जाता है कि हम bull market में हैं। और उसी तरह से दूसरी साइड में अगर जो रिसेंट हाई है उससे अगर 20% तक जो स्टॉक के प्राइसेस हैं या हमारे जो मेन इंडेक्स हैं वो गिर चुका है तो हम ये बोलते हैं कि बेयर फेस में है हम, यानी कि Bear Market की स्टार्ट हो चुकी है। तो ये तो हो गई हाई लेवल डेफिनेशन। तो क्या एवरी टाइम अगर हम 20% अपने वीक जो 52-week low है उससे बढ़ जाएँगे तो वो bull phase होगा, और अगर हम 52-week high से 20% गिर जाएँगे तो क्या वो बेयर फेस होगा? तो उसका आंसर है कि नहीं, क्योंकि एक वॉलेटाइल मार्केट में अगर 20% का फॉल आता है एक स्टीप रैली के बाद, यानी कि मार्केट बढ़ती जाती है बढ़ती जाती है, उसके बाद 20% का अगर फॉल भी आ जाता है तो उसको बोला जाता है मार्केट करेक्शन हुई है। और सिमिलरली अगर मार्केट बहुत तेजी से गिरती है, जैसे कि कोविड के टाइम पे 12,400 से 7,500 पे मार्केट गिर गई थी, उसके बाद अगर वो 20% बढ़ भी जाती है, यानी कि 9,000 तक बढ़ भी जाती है, तो हम ये नहीं बोलेंगे कि हम bull phase में आ गए हैं, हम ये बोलेंगे कि ये पुल बैक रैली है। तो कब एक्चुअली में कंफर्मेशन होती है कि भाई हम bull phase पे हैं या बेयर फेस में हैं? अगेन ये प्योरली डेफिनेशन बेसिस पे हम बात कर रहे हैं। तो पहला तो हो गया कि 52 वीक से 20% ऊपर नीचे होना चाहिए। दूसरा इसकी कंफर्मेशन होती है कि अगर जो 50 डे मूविंग एवरेज है वो अगर 200 डे जो मूविंग एवरेज होती है उसको अगर क्रॉस कर देता है चार्ट पे, जिसको कि टेक्निकल टर्म में गोल्डन क्रॉस बोला जाता है, तो हम ये कंफर्म कर देते हैं कि भाई हम आज की डेट में बुल फेस में Enter कर चुके हैं। जैसे अगर हम एग्जांपल लें कोविड के टाइम का, कोविड के टाइम पे मार्केट 12,400 से 7,500 पे भी गिरी थी, बहुत मेजर गिरी थी, जिसको कि हम बोल सकते हैं कि हम बेयर फेस में आ गए थे। उसके बाद आइडियली तो साढ़े सात हजार का बीस परसेंट होता है, पंद्रह सौ यानी कि नौ हजार पॉइंट के बाद हमें बोलना चाहिए था जब Nifty50 9000 क्रॉस कर गया था कि हम बुल फेस में आ गए हैं, लेकिन हम बुल फेस में नहीं आए थे। हम बुल फेस में आए थे अगस्त 2020 में, जब एक्चुअली में जो Nifty50 है वो लगभग 11,200 पे चल रहा था, क्योंकि उस टाइम पे हम 52 वीक लो, लो से 20% ऊपर थे और इसके साथ साथ जो 50 डे मूविंग एवरेज है उसने 200 डे मूविंग एवरेज को क्रॉस कर लिया था। तो हम अगस्त 2020 के बाद बुल फेस में Enter कर गए थे। और आज की डेट में आ, क्या हम बेयर फेस में आ गए हैं? तो बेयर फेस की पहले पहले डेफिनेशन यही है कि पहले तो 20% नीचे आने चाहिए हाई लेवल से, तो 18,604 हमारा अभी 52 वीक हाई था जो कि अक्टूबर 2021 में हमने टच किया था। उससे अगर हम 20% नीचे देखें तो रफली 14,900 से 15,000 के लेवल पे हम पहुंचते हैं, तो पहला साइन मिलेगा कि हम बेयर फेस में आ चुके हैं या Bear Market की स्टार्ट हो चुकी है। उसके बाद भी हमें कंफर्मेशन के लिए देखना होगा कि जो 50 डे मूविंग एवरेज है क्या उसने 200 डे मूविंग एवरेज को तोड़ दिया है, तो उसकी कंफर्मेशन हो जाएगी। तो टेक्निकली हम अभी Bear Market में नहीं आए हैं, क्योंकि अभी हम आज की भी मार्केट के बाद लगभग 16,950 के आसपास हैं, तो लगभग 15,000 के पास जब हम पहुंचते हैं तो बोला जाएगा कि हम बेयर फेस में आ गए हैं। और अब अगर बात की जाए कि क्या इससे पहले कभी Indian stock market bear phase में गई है, तो मॉर्गन स्टैनले की एक स्टडी के हिसाब से पिछले 27 साल में, हम 27 साल इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि 1995 के बाद ही जो फॉरेन इन्वेस्टर है उन्होंने एक्टिवली इंडियन जो इक्विटी है उसमें पार्टिसिपेट करना शुरू किया था, हमारी मार्केट बड़ी हुई थी तो हम ग्लोबल हुए थे, तो इसलिए हम 1995 से बात करें तो लगभग चार बार हमारी मार्केट बेयर फेस में गई है। और जो मॉर्गन स्टैनले ने बताया कि चारों ही बार जो कारण थे बेयर फेस में जाने के वो ग्लोबल फैक्टर्स थे, यानी कि हम अपने फैक्टर की वजह से नहीं, रादर ग्लोबल फैक्टर दुनिया में कुछ ऐसा हुआ था जिसकी वजह से हम बेयर फेस में गए थे। तो अगर हम ये चारों अगर देखें कि कब कब हम बेयर फेस में गए हैं, तो पहली बार हम गए थे नाइनटीन सेवन, नाइनटीन नाइनटी सेवन और 98 पीरियड में, जबकि रशिया ने डेट डिफॉल्ट किया था। जैसे अभी पीछे श्रीलंका ने अपने डेट पे डिफॉल्ट किया है, ऐसा रशिया ने भी डेट डिफॉल्ट कर दिया था। और इससे पहले एक एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, उसके बाद रशिया ने डेट डिफॉल्ट किया था। हालांकि उस टाइम पे हमारी मार्केट बेयर फेस में गई थी, लेकिन उस टाइम पे जो इंडिया की बैलेंस शीट थी वो गुड शेप में थी, तो हम इस क्राइसिस से आराम से निकल गए थे। और दूसरा जो बेयर फेस आया था वो 2000 और 2001 का जो जो डॉट कॉम बबल बर्स्ट हम बोलते हैं, उसके बाद जो 9/11 टेररिस्ट अटैक हुआ, तो उस टाइम पे हमारी जो मार्केट है दूसरी बार बेयर फेस में गई थी। यहाँ पे डायरेक्टली इंडिया को ज्यादा इंपैक्ट नहीं हुआ था क्योंकि हम इतने ग्लोबल नहीं थे, हालाँकि कुछ कोलेटरल डैमेज था सॉफ्टवेयर सर्विसेज सेक्टर में, खासकर कुछ इंपैक्ट देखा गया था, लेकिन जो मेन इसका इंपैक्ट था वो यूएस सेंट्रिक Bear Market थी ये, यानी कि यूएस की मार्केट पे ज्यादा इंपैक्ट पड़ा था, इंडिया पे तब इतना इंपैक्ट नहीं पड़ा था। तीसरा अगर हम देखें तो ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस 2008-9 में आया था। ये एक आपको सबको पता होगा कि जब लीमन ब्रदर का क्राइसिस हुआ था, हालाँकि उस टाइम पे जो भारतीय बैंक थे वो अनअफेक्टेड रहे थे क्योंकि वो डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं थे, थोड़ा बहुत आईसीआईसीआई बैंक का एक्सपोजर था, उसके अलावा किसी भी बड़े बैंक का कोई एक्सपोजर नहीं था उसमें। हमारे बैंक वनीला लेंडिंग करते थे, यानी कि फिक्स्ड रेट पे लोन दिया करते थे, तो इनको कोई खास फर्क नहीं पड़ा था। हालाँकि हमारा जो कैपिटल अकाउंट था, यानी कि जो फॉरेन असेट और लायबिलिटी वाले अकाउंट था, उसकी वजह से हम क्राइसिस में आए थे और जो हमारी Stock Market है दुनिया की जो top worst performing stock market थी उसमें से एक रही थी। तो यानी कि 2008-9 में हमें इसका इंपैक्ट पड़ा था। और चौथी बार जब हम Bear Market में गए थे मार्च 2020 में, जबकि कोविड 19 आया था, तब 12,400 से लेकर के हमारा जो Nifty50 इंडेक्स है 7,500 पे आ गया था। उसके बाद हम बड़ी तेजी से रिकवर हुए थे और अगस्त 2020 में हम जो bull market phase में आए थे और हमने उसके बाद 14 महीने तक लगातार तेजी दिखाई थी और अक्टूबर में अपना जो 52-वीक हाई है उसको टच किया था 18,604 और उसके बाद से हम थोड़ा बहुत करेक्ट हुए हैं, तो मार्केट करेक्शन देखी जा रही है, लेकिन अभी भी टेक्निकली हम बेयर फेस में Enter नहीं हुए हैं। और अब अगर बात की जाए कि भाई Bull और Bear Market में हमें क्या करना चाहिए, तो अगर हम हाई लेवल पे बात करें तो उसका आंसर बहुत ही सिंपल है कि bull market में कोई भी डिप आता है उसमें बाइंग अपॉर्चुनिटीज देखनी चाहिए और Bear Market में कोई भी राइज आता है उसमें सेलिंग अपॉर्चुनिटीज देखनी चाहिए। तो ये तो हो गए फंडामेंटल। और हिस्ट्री ने हमें सजेस्ट किया है कि जो bull market है वो ज्यादातर लंबे समय तक रहती है। जैसे अभी भी जब अगस्त 2020 में हम bull phase में Enter हुए थे, अक्टूबर 2020 तक हम Bull में ही bull phase में रहे थे, तो वो एक लंबा 14 महीने का bull phase था। तो हिस्टोरिकली भी bull phase हमेशा Bear Market से लंबे रहे हैं। फोर्ब्स ने एक रिसर्च करी थी इसके ऊपर, 100 साल का उन्होंने डेटा स्टडी किया था और उन्होंने बताया था कि जो एवरेज bull market की लेंथ होती है वो 2.7 इयर्स होती है और वहीं जो Bear Market Bear Market है वो एवरेज 10 महीने तक सर्वाइव करती है। हालाँकि कुछ केसेस में ज्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, बट ऑन एन एवरेज पिछले सोलह सौ साल का डेटा देखा जाए तो bull market 2.7 इयर्स और Bear Market लगभग 10 मंथ्स तक रहती है।
और अब अगर हम डिटेल में बात करें कि भाई अगर हम Bear Market में आ जाते हैं तो उसमें सर्वाइवल के लिए हमें क्या करना चाहिए, तो उसके कुछ फंडामेंटल तरीके हैं जो कि हिस्टोरिकली हमने लर्न किए हैं। तो सबसे पहले तो नी जर्क रिएक्शन को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि जब भी मार्केट बुरी तरह से ड्रॉप होती है तो हम टेम्प्ट होते हैं कि भाई अभी बेच दो, दोबारा से जब मार्केट बढ़ेगी तब हम खरीद लेंगे। तो कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे परमानेंट लॉस ऑफ कैपिटल हो जाता है। तो हमेशा नी जर्क रिएक्शन से बचिए। हालाँकि आपका जो सेंटीमेंट होगा बहुत नेगेटिव होगा जब Bear Market चल रही होगी, लेकिन अगर आपको लंबे फायदे उठाने हैं तो आप नी जर्क रिएक्शन से तो डेफिनेटली बचिए। दूसरा, आप अपने जो गोल्स और रिस्क टॉलरेंस है उसको रिविजिट कीजिए, खासकर जो भी आपके आपके शॉर्ट टर्म गोल्स हैं, यानी कि अगले दो से तीन साल में जो आपके गोल्स हैं उसके लिए जो पैसा आपको चाहिए उसको आप डेट फंड या कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में रखिए। तो कभी भी जब आपको अगले दो तीन साल का जो पैसा चाहिए उसको धीरे-धीरे जब भी मार्केट अच्छी चल रही हो तो आपको अपना डेट फंड में उसको मूव कर देना चाहिए, क्योंकि इक्विटी में वही पोर्शन आपको रखना चाहिए जो कि आप लंबे समय तक होल्ड कर सकते हैं, ताकि अगर Bear Market चलती रहती है अगर एक साल तक भी, छह महीने आठ महीने भी, तो आप सरवाइव कर पाए। तो इसमें आप तभी कर पाएँगे जब आपके ऊपर कोई शॉर्ट टर्म रिस्क नहीं होगा, शॉर्ट टर्म लायबिलिटी नहीं होगी। तो ऐसे में Bear Market के टाइम पे आपको अपने गोल्स और रिस्क टॉलरेंस को रिविजिट करना चाहिए। इसके अलावा तीसरा इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको इन्वेस्ट करना चाहिए कंसिस्टेंटली। अगर आपकी, आप अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकते तो सिप कीजिए, उसको बिल्कुल बंद मत, मत कीजिए, आप रेगुलर इंटरवल पे इन्वेस्ट करते रहिए, क्योंकि ऐसा ही टाइम होगा जब Bear Market होगी तो आपको कई जो शेयर्स हैं वो बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे मिल जाएँगे और जब मार्केट रीबाउंड करेगी तो आपको फायदा होगा। तो ये एक गोल्डन प्रिंसिपल है। हालाँकि ये बोलना बहुत आसान है, जब एक्चुअली में मार्केट आती है तो बहुत मुश्किल होता है इन्वेस्ट करना, लेकिन ये गोल्डन प्रिंसिपल है। अगर आप एक अच्छे इन्वेस्टर बनना चाहते हैं तो आपको Bear Market में कंसिस्टेंटली इन्वेस्ट करना पड़ेगा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से। इसके अलावा आपको स्ट्रेटेजिक अपॉर्चुनिटीज देखनी चाहिए, जैसे कि जो डिफेंसिव स्टॉक है, जैसे कि इंडियन सिनारियो में एफएमसीजी, आईटी, बैंकिंग, इनको डिफेंसिव स्टॉक माना जाता है, तो इसमें आप इन्वेस्ट कीजिए। हाई क्वालिटी जो बिजनेसेस हैं, बैलेंस शीट है, क्योंकि ऐसे टाइम पे Bear Market पे अच्छी अच्छी कंपनीज के जो स्टॉक हैं वो बहुत ही अच्छे प्राइस पे मिलते हैं। जैसे आज की डेट में भी एचडीएफसी जो ग्रुप है उसके शेयर्स बहुत ही अच्छे दामों पे मिल रहे हैं। अगर आपका लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है तो ये बहुत ही अच्छी बेट साबित हो सकते हैं। आईटी के स्टॉक्स में काफी गिरावट आ रखी है, तो आप इमेजिन कीजिए कि अभी तो हम Bear Market में गए नहीं है, अगर Bear Market में जाते हैं तो ये स्टॉक्स बहुत ही अच्छे प्राइस पे मिलेंगे, तो आप इन स्टॉक्स में रह सकते हैं, क्योंकि Bear Market में जो रिस्की स्टॉक्स हैं उनको अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा जो हाई क्वालिटी स्टॉक है जो कि डिविडेंड पे करते हैं और हिस्टोरिकली अपने डिविडेंड को बढ़ाते हैं, ऐसे स्टॉक में रहिए ताकि जब भी अगर वो स्टॉक प्राइसेस गिरते भी रहते हैं तो आपकी जो भरपाई है वो डिविडेंड से हो जाए, तो ओवरऑल आपकी रिटर्न ठीक रहे। तो स्ट्रेटेजिकली आपको इस टाइम पे डील करना चाहिए।
इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको अपने पोर्टफोलियो को रीबैलेंस करना चाहिए, यानी कि आप डिसाइड कीजिए कि कितना आप डेट और इक्विटी में रखना चाहते हैं। अगर आप यंग हैं तो ज्यादा इक्विटी में रख सकते हैं, थोड़ा रिटायरमेंट के पास है तो डेट पोर्शन आपका ज्यादा होना चाहिए। तो जो भी आपका ओवरऑल पोर्टफोलियो है, आप देखिए कि भाई मैं 50% इक्विटी में रखूंगा, 50% डेट में। ये आपका गोल्डन रूल होना चाहिए। इसको आप रिविजिट कर सकते हैं जैसे जैसे आपकी एज बढ़ रही है, आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो बढ़ रही है। लेकिन जैसे आज की डेट में आप 50-50 डिसाइड करते हैं तो bull market में क्या होगा, इक्विटी जो आपने होल्ड की होगी उसके प्राइसेस बढ़ेंगे, हो सकता है ये 60 हो जाए और ये 40 हो जाए, तो उस टाइम पे आपको प्रॉफिट बुक करके इसको वापस 50 पे ले आना चाहिए और इस पैसे को डेट और कैश में डाल देना चाहिए ताकि ये बढ़ के 50-50 हो जाए, ताकि कल को जब अगर Bear Market आती है और ये 40 रह जाता है और ये 60 हो जाता है, तो उस टाइम पे आप यहाँ पे जो प्रॉफिट बुक किया था, आप लेके गए थे पैसा डेट और कैश में, उसको आप इक्विटी में शिफ्ट कर सकते हैं। तो आप एक प्रेफर्ड असेट एलोकेशन बनाइए, उसको आप टाइम टू टाइम रिविजिट कर सकते हैं, लेकिन जो भी आपका एलोकेशन है उस पर आप डिसिप्लिन रखिए कि जब भी bull market आएगी आपको कुछ कुछ प्रॉफिट बुक करके इस प्रेफर्ड असेट एलोकेशन को मेंटेन करना है। नहीं तो कई बार क्या होता है, bull market में हम बहुत ही ज्यादा वो होते हैं कि भाई हमें तो प्रॉफिट बुक नहीं करना, हम इसी से ही ये पैसा बहुत बड़ा हो जाएगा, तो नोशनल प्रॉफिट आपका बढ़ता जाता है बढ़ता जाता है, आप उसको देख के खुश होते रहते हैं। सडनली कोविड आता है या ऐसा कोई बड़ा इवेंट आता है और सारा पैसा खत्म हो जाता है। तो प्रॉफिट बुक करना बहुत जरूरी है, प्रेफर्ड असेट एलोकेशन आपको मेंटेन करना चाहिए। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता है वो है मेंटेन पर्सपेक्टिव। दुनिया में कुछ भी हो जाए, आ, पिछले 100 सालों में, 150 सालों में जब से Stock Market चल रहा है, दुनिया में वर्ल्ड वॉर आया, कोविड नाइनटीन आया, ईरान इराक वॉर हुआ, 9/11 हुआ, रशिया यूक्रेन वॉर हुआ, इसराइल के इतने वॉर्स हुए, लेकिन सभी में अल्टीमेटली मार्केट ने बाउंस बैक किया है। तो आपको ये विश्वास रखना है कि कुछ भी हो जाए, क्योंकि जब भी मार्केट में बेयर फेस आता है तो वो हमेशा कोई नए कारणों से आएगा। जैसे कि जब कोविड आया था तो हमको लग रहा था कि शायद दुनिया में वैक्सीन ही नहीं बनेगी, शायद आधी दुनिया खत्म हो जाएगी। सेम जैसे जब 9/11 हुआ तो लगा कि वर्ल्ड वॉर 3 हो जाएगा। तो इस तरह से जब भी मार्केट में बेयर फेस आएगा तो सेंटिमेंट डेफिनेटली नेगेटिव होंगे, लेकिन आपको पर्सपेक्टिव मेंटेन रखना है कि भाई ये फेस चला जाएगा। और वो आप कैसे कर पाएंगे, जब आपका लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव होगा। अगर आपकी शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट है तो डेफिनेटली आप नर्वस होंगे, तो इसलिए जितनी भी शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट है अगले 2 से 3 साल की, उसको आप अपने फिक्स्ड पोर्टफोलियो में शिफ्ट करते रहिए। बाकी का जो लॉन्ग टर्म का है, चाहे कुछ भी हो जाए, मतलब कोई नई चीज आ जाए तो भी आपको ये रखना है कि भाई ये चीज भी खत्म होगी, अल्टीमेटली Stock Market ऊपर ही जाएगा। तो ये आपको पर्सपेक्टिव मेंटेन करते हुए इन्वेस्टमेंट जारी रखनी है, तो डेफिनेटली आपको जब मार्केट रीबाउंड करेगी तो इसके बहुत फायदे होंगे। तो आप अगर मेरी एडवाइस मानना चाहते हैं तो ये मेरे लिए गोल्डन प्रिंसिपल रहा है हमेशा कि जब भी पर्सपेक्टिव मेंटेन करना, हालांकि ये आसान काम नहीं है। जब कोविड आया था अ, हमारे पोर्टफोलियो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव में थे, तो बहुत ही मुश्किल था कि उस टाइम पे मेंटेन करना कि हम कंटिन्यू करें इन्वेस्टमेंट, और जरा सा भी, अ, जैसे ही रीबाउंड हो रहा था हम उसको बेचे ना। लेकिन ये गोल्डन प्रिंसिपल है, अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो आप रियल फायदा उठा पाएंगे अपने इन्वेस्टमेंट का। और सातवां इसमें से और आखिरी मैं बोलूंगा कि अगर आपको अपने इमोशन पे कंट्रोल नहीं है, आप सिप कंटिन्यू नहीं कर सकते Bear Market में, आपको लगता है कि भाई आप निकलना चाहते हैं, तो आप एक फाइनेंशियल एडवाइजर की हेल्प ले सकते हैं। आप म्यूचुअल फंड के थ्रू जा सकते हैं या कोई आपका ऐसा फाइनेंशियल एडवाइजर है जो कि आपको गाइड कर सकता है, आपके पैसे को मैनेज कर सकता है। I know इसमें कुछ चार्जेस लगते हैं, लेकिन उसकी I am sure कि जो भरपाई है वो आपकी रिटर्न के रूप में हो जाएगी, क्योंकि हम इमोशनली जितना भी बोल लें, अगर कल को मार्केट 10% यहाँ से और नीचे गिरती है, मुझे नहीं लगता कि इवन मैं भी जितनी बातें कर रहा हूं मैं भी इसमें इन्वेस्ट कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। तो इमोशन पे कहना आसान है, करना मुश्किल है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आपको लॉन्ग टर्म में पैसा कमाना है। तो अगर आप ये खुद नहीं कर सकते तो किसी प्रोफेशनल की हेल्प लीजिए, खासकर Bear Market फेस में, और उससे आप देखेंगे कि जब, अ, चीजें टर्न अराउंड होंगी तो आपको काफी अच्छा फायदा होगा। मैं माफी चाहूंगा कि ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो गया, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आपने कुछ नया जाना होगा और कल को अगर कोई भी बेयर फेस आता है तो उसमें आप ये वाले रूल्स फॉलो करेंगे और अल्टीमेटली as ए विनर साबित होके बाहर आएंगे। Thanks so much for watching the video and God bless you all.